प्रियो, कुत्ते के विश्वास को यदि आप परखना चाहते हैं तो क्या करना जानते हैं? कुत्ते के विश्वास को यदि आप परखना चाहते हैं तो क्या करना जानते हैं? उसे एक दिन पूरा भोजन मत दो, दूसरे दिन प्लेट भर कर भोजन दो, उसमें भर कर मांस का टुकड़ा डालो, भूखे कुत्ते के आगे रख दो। अभी वो कुत्ता आपकी अनुमति से ही खाना है, नहीं तो नहीं खाना है। उस प्लेट को वहां रख दो और उस कुत्ते को देखो, वो विश्वास योग्य और भरोसेमंद कुत्ता है समझो। आप प्लेट रखते ही अचानक झपट कर नहीं खाएगा। यदि आपने ऐसा ट्रेनिंग दिया है तो वो भूखा है, उसे भूख लग रहा, कल पूरा आप खाना नहीं दिए। अभी आप मांस से भरा हुआ भोजन लाकर उसके आगे रख दिए समझो। अभी वो क्या करेगा? खाना देखेगा, रुक नहीं पाएगा। भोजन को देखकर वो अपना दुम हिलाता रहेगा, हिलाता रहेगा, हिलाता रहेगा, थोड़ा पास जाने की कोशिश करेगा। हम्म कहेंगे आप, फिर पीछे हट जाएगा। फिर थोड़ी देर आपको देखकर, फिर उधर देखकर थोड़ा पास जाएगा, नो, फिर पीछे जाएगा। फिर थोड़ी देर के बाद नो, पीछे हटेगा। फिर क्या करेगा जानते हैं आप? इसे देखने से मैं खा लूंगा, लेकिन मेरे मालिक को धोखा दूंगा। वो कुत्ता क्या करेगा जानते हैं? इस तरह देखने वाला, उसे ही देखने वाला कुत्ता, उसकी आशा करने वाला कुत्ता, अब कोई फायदा नहीं है सोचकर मालिक की ओर ही देखेगा। बस ऐसे ही। मेरे पास जो कुत्ता है मुझे बहुत से पाठ सिखाता है। उसे देखने से मुझे कई बार दुख लगता है और कई बार गुस्सा आता है। तुम्हारे अंदर जो विश्वास है वो मेरे अंदर होने से कितना अच्छा होता। तुम्हारा जो मेरे प्रति विश्वास है और अधीन होने का स्वभाव है, मेरे पीछे चलने की जो तुम्हारी आशा है, वही आशा यदि मेरे परमेश्वर के प्रति मेरी होने से कितना अच्छा होता। ऐसा लगता है आधी रात को यदि मैं उठूं, वो भी उठ जाता है। गुर्राटे मारते हुए सोता नहीं है। जहां मालिक हो वहां मुझे रहना है सोचता है। यदि मैं पैर नीचे रख दूं तो धीरे से आकर मेरे पैर के ऊपर सो जाता है, क्योंकि उससे एक संतुष्टि मिलती है कि मेरे मालिक के साथ मेरा कनेक्शन है। गलती से मैंने लात मारा समझो, वो परेशान हो जाता, मेरा मालिक क्यों मारा मुझे, मैंने कुछ गलती किया क्या, गलती किया क्या सोचकर मेरे पीछे पीछे पड़कर मेरे साथ मेल करने की कोशिश करता है। मेरे पीछे पीछे पड़कर धीरे से आकर मेरे पैर के पास सोता है। मैं मारा नहीं तो चलो ठीक है, मेरे और मेरे मालिक के बीच कोई दीवार नहीं है। कितनी अद्भुत शिक्षा है।
वो मांस खाने की इच्छा मुझे भटका ना दे और मैं अपने प्रिय मालिक का अनाज्ञाकारी ना हो जाऊं। ऐसे सोचने वाला कुत्ता क्या करता है? उसकी ओर नहीं देखता है। किसे देखता है जानते हैं? जिस मालिक पर वो बहुत विश्वास करता है और जिसके लिए धन्यवादी होता है, उस मालिक की ओर देखता रहता है। बस इतना ही। बीच में उसे मन करता है देखने का, फिर ऐसे देखता है, आश्चर्य होता है। किस लिए? यदि इसे देखूंगा तो भटक जाऊंगा। इसलिए बाइबल बताती है, इस संसार में रहने वाले पापमय कामों के हमें अधीन नहीं होना है तो आसानी से गिराने वाले पापों के अधीन हमें नहीं होना है तो विश्वास के कर्ता और उसे सिद्ध करने वाले यीशु की ओर जब तक हम देखते रहेंगे, शैतान और संसार के अधीन नहीं होंगे। हमारा हर एक पाप के अधीन हो जाना और हर एक पाप में कामों के गुलाम हो जाने का मुख्य कारण क्या है कि हम परमेश्वर को नहीं देख रहे हैं। भाई सुन रहे हैं? प्रिय भाई और बहन, क्या आप मेरी बात सुन रहे हैं? क्यों आप परमेश्वर को धोखा दे रहे हैं? क्यों आप परमेश्वर को छोड़ दे रहे हैं? जानते हैं, आप परमेश्वर को ना देखकर संसार को, पाप को, परीक्षाओं को देख रहे हैं। जिसे आप देखेंगे उसकी आप आशा करेंगे और जिसकी आशा करेंगे उसे ही करने की कोशिश करेंगे। प्रभु, आज जो कष्ट और क्लेश मेरे जीवन में है, दुख, बीमारी और समस्याएं, पिता इन सबको मैं आपको सौंप रहा हूं। मेरे साथ मिलकर पिता जो जो लोग प्रार्थना कर रहे हैं, प्रार्थना में सहभागी हो रहे हैं, उन सबको आशीष दीजिए। पवित्र पिता, आपकी बुलाहट को सुनकर अपने आप को जो लोग सेवकाई के लिए अर्पण किए हैं उन्हें आशीष दीजिए। हमारे जीवन में जो पाठ सीखना हम सीखे हैं पिता, और भी बहुमूल्य पाठों को हमें सिखाइए। महान महान लोग ही आपकी उपस्थिति के लिए, आपकी संगति के लिए, आपकी सहायता के लिए अगर समय अलग नहीं कर पा रहे हैं तो वे किस तरह से भटक जाएंगे। वचन में हम देखते हैं। आपके लिए समय निकालने का अनुग्रह हमें दीजिए। आपकी उपस्थिति में और भी अधिक समय व्यतीत कर सकते हैं। आप हमारी सहायता कीजिए। आपके आज्ञाकारी हो सके ऐसी आत्मिकता दीजिए। आपकी इच्छा के अनुसार और वचन के अनुसार आपकी आराधना कर सकें सौभाग्य दीजिए। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं पिता, आमीन।